दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले ही मैं आपको बता दूं कि बहुत से लोग जो है तो मुझे कमेंट में ये कहते हैं कि जो मेरा प्रॉफिट एंड लॉस का जो स्टेटमेंट है वो हमें दिखाओ। मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर मैं आपको प्रॉफिट दिखाऊँ या तो ना दिखाऊँ तो उससे आपको क्या मिलने वाला है। ये कोई कम है जो मैं आपको सिखा रहा हूँ। और इसके रिगार्डिंग आपको तो पता है कि मेरे चैनल पे मैं आपको जो नेक्स्ट सेशन है उसके जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस जो लेवल होते हैं उसको एनालिसिस करके मैं मेरे चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में इसको इमेज के फॉर्म में पोस्ट कर देता हूं। और उसके बाद में मैं आपको एंड ऑफ the day यानी कि मार्केट क्लोज होने के बाद में वो जो मैंने आपको लेवल दिए हैं क्या वो उसने काम किया है या नहीं किया है, और उसके बाद में वहाँ पे Price Action क्या हुआ है इसके रिगार्डिंग मैं आपको डीप में बताता हूँ। लेकिन कुछ लोगों का इंटरेस्ट मेरा जो प्रॉफिट एंड लॉस का जो स्टेटमेंट है वो देखने में होता है, उससे आपको क्या मिलने वाला है। फिर भी मैंने दो दिन से जो है तो मैंने आपको प्रॉफिट तो वहाँ पे शो नहीं किया, लेकिन जो मैंने लेवल दिए थे वहाँ पे मैंने एंट्री और एग्जिट करके मैंने आपको वो जो आ, मैंने निफ्टी या तो बैंक निफ्टी है वहाँ पे मैंने एंट्री एग्जिट का जब मैंने किया था उसका मैंने लाइव रिकॉर्डिंग वहाँ पे दिखाया है। लेकिन कुछ प्राइवेसी कंसर्न की वजह से वहाँ पे मैंने अमाउंट वगैरह कुछ भी शो नहीं किया है। मैं आपको बताना चाहता हूँ उससे आपको क्या होने वाला है, उससे क्या मिलने वाला है, आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला। आपने देखा होगा कि अब जो लोग होते हैं जिनको हवाबाजी का शौक होता है वो अब दिखाते हैं, पता नहीं वो क्यों दिखाते हैं क्या नहीं, लेकिन उसके मैं दो रीज़न मैं आपको बताता हूँ कि मैं क्यों नहीं दिखाता हूँ। एक तो है प्राइवेसी कंसर्न और दूसरा है कि जो बिगिनर ट्रेडर होते हैं उससे वो इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, यानी कि ये जो प्रॉफिट वगैरह देखते हैं ना तो उनका माइंड भी उससे ख़राब हो जाता है। ये एक रीज़न है। और दूसरा है कि आपने देखा होगा कि जितने भी बड़े बड़े ट्रेडर है उसमें आपको मैं बताना चाहता हूँ जो रचना रानडे है उनका भी एक चैनल है, वो तो कितनी बड़ी ये है, उनके चैनल पे आपको एक भी वीडियो में आपको उनका जो लाइव Trading या तो लाइव प्रॉफिट है उनका जो स्टेटमेंट है आपको वो कभी नहीं दिखाई देगा। उसके बाद में पुष्कर राज है, उनके भी आप चैनल पे कहीं पे भी मुझे एक सिंगल वीडियो बता देना उनके चैनल में उन्होंने जब प्रॉफिट और लॉस का कोई स्टेटमेंट दिखाया हो। उसके बाद में है पावर ऑफ स्टॉक, उन्होंने भी कभी उनके चैनल पे आपको ऐसे प्रॉफिट या तो लॉस का स्टेटमेंट देखने को नहीं मिलेगा। और मैं आपको ये भी क्लियर करना चाहता हूँ कि आपको आने वाले भी कितना भी चैनल बड़ा हो जाए, आपको कभी भी मेरा जो लॉस प्रॉफिट का स्टेटमेंट है आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। तो आपने ध्यान रखना है, आपने लर्निंग पे आपने फोकस करना है। जैसा कि दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, ये तीन बज के चालीस मिनट हो चुके हैं और जो निफ्टी और बैंक निफ्टी है तो ये Trading सेशन अभी क्लोज हो चुका है। सबसे पहले हम देखते हैं कि मार्केट ने यहाँ पे आज प्राइस मूवमेंट क्या किया है, उसके बाद में हम Price Action और उसके बाद में एंट्री एग्जिट उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे अगर देखते हैं आप तो ये निफ्टी का चार्ट है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे आप मार्केट जो है तो यहाँ पे ओपन हो गया यहाँ पे। उसके बाद में मार्केट ने क्या किया, निफ्टी ने क्या किया कि यहाँ से यहाँ तक चला गया और उसके बाद में यहाँ पे जो ये लाइन दिख रही है, ये आपके चार्ट पर ये एग्जैक्ट लाइन नहीं आएगी, लेकिन मैंने कल ही मेरे कम्युनिटी पोस्ट में आपको मेंशन किया था कि ये जो यहाँ पे जो ये लाइन दिख रही है आपको ये वाली, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है, तो इसको आपने ध्यान में रखना है। उसके बाद में क्या हुआ कि निफ्टी ने यहाँ से थोड़ा बाउंस ले लिया, फिर नीचे चला गया और यहाँ पे अगर देखते हैं तो एग्जैक्टली उस प्राइस से यहाँ से जो निफ्टी है तो ऊपर चला गया और फाइनली यहाँ पे, और ये थोड़ा कंसोलिडेशन करने के बाद में यहाँ से फिर मार्केट जो है तो यहाँ पे क्लोज हो गया। तो अब हम ये तो निफ्टी का ये मूवमेंट हुआ है। अब हम देखते हैं कि आपके लिए सही एंट्री और एग्जिट कहाँ पे था। आपको मैं बताना चाहता हूँ कि आपको दिन भर ट्रेड नहीं करना होता है, आपको एक ही ट्रेड करना है और उस एक ट्रेड के लिए आपको दिन भर भी वेट करना पड़ता है, तो आपको करना चाहिए। तो आपके लिए मैं बता देता हूँ कि पूरे दिन इस Trading सेशन में आपके लिए एक तो एंट्री कहाँ पर थी ये मैं आपको बता देता हूँ कि आपके लिए फर्स्ट एंट्री थी ये वाली। तो ये वाली फर्स्ट एंट्री क्यों थी इसके रिगार्डिंग भी मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ओपन हो गया और नीचे चला गया। It means क्या है कि इस लेवल पे जो है तो इस लेवल पे आपके सेलर एग्जिस्ट करते हैं और प्राइस जो है तो बहुत देर यहाँ पे कंसोलिडेट करता रहा। और जिस तरह की कैंडल्स यहाँ पर बन रही है, हमें क्या करना है कि हमें बिग प्लेयर जो होते हैं तो उनको फॉलो करना होता है। ये रिटेल माइंडसेट आपने निकाल देना है। आपने देखना है चार्ट पर कि बायर कहाँ पर है, सेलर कहाँ पर है, सप्लाई कहाँ पर है, डिमांड कहाँ पर है। और यहाँ पे अगर देखते हैं आप तो यहाँ से मार्केट नीचे गया है और यहाँ पे इसका मतलब है कि इस लेवल पे जो है तो ये सेलर है।
और यहाँ पे जो ये बड़ी बड़ी विक दिख रही है आपको, विक, ये जो विक होती है ये कोई नॉर्मल नहीं होती है। ये जो विक के रिगार्डिंग मैंने एक डिटेल में वीडियो दिया है जिसमें मैंने आपको ये से लेके जेड तक ये विक का क्या मीनिंग होता है, ये कब बनती है और इसके बेस पे आपको क्या डिसीजन लेना है इसके रिगार्डिंग बताया है। तो आप जो है तो ये की एंट्री यहाँ पर कर सकते थे, क्योंकि ऊपर जो विक दिख रही इसका मीनिंग है कि ये जो लेवल है तो इस लेवल पे सेलर है। ऊपर विक मतलब सेलर, नीचे ज़्यादा विक मतलब वहाँ पे बायर। ये आपने सिंपल ध्यान में रखना है। तो आपके लिए फर्स्ट एंट्री तो यहाँ पर थी और वन is to का रिस्क रिवार्ड आप फॉलो करते हुए यहाँ पे प्रॉफिट ले सकते थे। उसके बाद में मैं बताना चाहता हूँ कि आपके लिए सेकंड एंट्री कहाँ पे थी। जैसा कि मैंने आपको कल ही बताया था कि ये जो लेवल है, ये वाला, ये लाइन, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मैंने मैंने यहाँ पे पूरा यहाँ तक जब तक प्राइस नहीं आता है तो मैंने वेट किया। मैं जो हूँ तो मैं बहुत डिसिप्लिन ट्रेडर हूँ, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। आप अगर Stock Market में और Trading में डिसिप्लिन नहीं फॉलो करते हैं तो आपका यहाँ पे नामुमकिन है पैसा कमाना। मैं एंट्री तो एक रिटेलर माइंडसेट के हिसाब से कहीं पे भी कर सकता था, यहाँ पे कर सकता था, यहाँ कहीं पे भी कर सकता था, यहाँ पे कर सकता था, लेकिन मैंने नहीं किया क्योंकि मुझे हाई प्रोबेबिलिटी सिर्फ एक ही ट्रेड करना है और जब तक प्राइस उस लेवल पे नहीं आता है तो मैं कोई भी ट्रेड डिसीजन नहीं लूँगा। ये मुझे जो है तो ये मुझे कल ही पता होता है। अगर उस लेवल पे प्राइस नहीं आता है तो मैं वहाँ पे ट्रेड नहीं लेता हूँ और जो मेरे बारह हाई प्रोबेबिलिटी पैटर्न है उसी के हिसाब से मैं ट्रेड करता हूँ, जिसमें से ये एक जो है तो उसमें हाई प्रोबेबिलिटी पैटर्न है। दैट्स वाई मुझे मोस्ट ऑफ टाइम जो है तो प्रॉफिट ही होता है। तो मैंने क्या किया कि उसके बाद में जैसे ही प्राइस यहाँ पे आता है और यहाँ पे बियरिश ये Price Action देखा था, एक जो कैंडल बड़ी दिख रही है इस लेवल के ऊपर आपको यहाँ पे अगर देखेंगे आप, ये जो स्क्रीनशॉट है ये बैंक निफ्टी का है एक्चुअल में, लेकिन यहाँ पे मैंने बैंक निफ्टी में एंट्री की थी क्योंकि आपको तो पता है जब आप मेरे शुरू से वीडियो देख रहे हैं तो कि निफ्टी और बैंक निफ्टी एक दूसरे को फॉलो करते हैं। प्लस माइनस थोड़ा बहुत हो सकता है लेकिन एक दूसरे को ऑलमोस्ट वो मोस्ट ऑफ टाइम फॉलो करते ही करते हैं। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे ये लॉन्ग एंट्री ले ली थी, यानी कि मैंने ऑप्शन बाय किया था। तो ये आपने कॉल ऑप्शन बाय किया था, ये आपने ध्यान में रखना है। और उसके बाद में मैंने वन is to का रिस्क रिवार्ड लेते हुए मैंने यहाँ से ये यहाँ तक मैंने मेरा ट्रेड जो है तो इस लेवल पे मैंने क्लोज कर दिया था। मेरा स्टॉप लॉस जो है तो यहाँ पर था।
ये आपने ध्यान में रखना है। एक ट्रेड के लिए आपको दिन भर भी वेट करना पड़े तो वो आपने करना है, रिस्क मैनेजमेंट डिसिप्लिन फॉलो करना है। अब हम देखते हैं कि आपको बैंक निफ्टी में कि ट्रेड अपॉर्चुनिटी कहाँ पे थी, Price Action क्या हुआ है और मार्केट ने आज के दिन मूवमेंट क्या दिया है। अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे मार्केट ओपन हो गया, यानी कि बैंक निफ्टी ओपन हो गया। ये जो ग्रीन कैंडल है, ग्रीन कैंडल को देखकर जो नोविस और रिटेल ट्रेडर होते हैं तो वो लॉन्ग एंट्री करते हैं, क्योंकि किताबों में या तो लोगों के वीडियोस में उन्होंने सुना है कि ग्रीन कैंडल मतलब बुलिश, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि कैंडल स्टिक और ये विक्स जो होती है उनका क्या इम्पोर्टेंस होता है। यहाँ पे अगर देखेंगे ये विक्स, ये विक्स, इट मीन्स क्या है कि यहाँ पे सेलर है। तो ऐसा क्यों कि हर बार ये विक काम करती है क्या? नहीं, ये काम करती है बायर और सेलर, सप्लाई और डिमांड, सपोर्ट या तो रेजिस्टेंस की लेवल पे, ये आपने ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे Price Action क्या होता है ये हम सबसे पहले देखेंगे। अब जिन लोगों ने इस ग्रीन कैंडल को देखकर, यहाँ पे अगर देखते हैं आप, ये ग्रीन कैंडल को देखकर जिन लोगों ने यहाँ पे लॉन्ग एंट्री ले ली होंगी इस लेवल पे, उनके स्टॉप लॉस कहाँ पर होंगे? एक लॉजिक लगाना, उनके स्टॉप लॉस होंगे यहाँ पे या तो यहाँ पे। तो क्या होता है कि उनके स्टॉप लॉस एक बार हिट हो जाते हैं तो वो अपोजिट साइड बाय ऑर्डर हो जाते हैं। तो आपके लिए trade opportunity, first trade opportunity कहाँ पर थी? तो आपके लिए ट्रेड अपॉर्चुनिटी थी पहली, ये जो पहले कैंडल का जो लो है, ये जैसे ही इसके नीचे कैंडल जो है क्लोज हो जाती है तो आपने यहाँ पे जो है तो ये शॉर्ट एंट्री यानी कि पुट यहाँ पे बाय कर सकते थे इस लेवल पे। आपको मैं बताना चाहता हूँ ये, ये जो फर्स्ट कैंडल का जो स्ट्रैटेजी है कल ही मैंने मेरे चैनल पे डाला हुआ है, इसके रिगार्डिंग आप उसको चेक कर सकते हैं और सीख सकते हैं कि पहले कैंडल के ऊपर ट्रेड कैसे करना है। यहाँ पर अगर देखेंगे आप कि इतनी कैंडल बनी, यहाँ पे अगर देखते हैं यहाँ पे एक दो तीन चार, चार कैंडल बनी, लेकिन एक भी कैंडल जो है तो एक भी कैंडल ने यहाँ पर जो फर्स्ट कैंडल का जो लो है तो उसके नीचे क्लोजिंग नहीं दिया। इसका मतलब क्या है? क्योंकि इसके नीचे जो है तो जो रिटेल ट्रेडर वगैरह होते हैं तो उनके स्टॉप लॉस होते हैं। एक बार अगर उनके स्टॉप लॉस हिट हो जाते हैं यहाँ पे हिट हो जाते हैं तो बाय ऑर्डर में, अपोजिट साइड बाय ऑर्डर में वो कन्वर्ट हो जाते हैं। तो प्रोफेशनल भी जो है तो यहाँ पे वो ऐसा करते हैं क्योंकि उनकी जो रिक्वायरमेंट है, उनकी जो क्वांटिटी है विदाउट स्लिपेज उनको फुलफिल हो जाती है। तो इसका आपने ध्यान में रखना है, ये इस कैंडल पे आपकी एंट्री कर सकते थे आप, और आपका जो स्टॉप लॉस है तो ये इसके ऊपर रहेगा और आपका टारगेट जो है तो वन is to के हिसाब से आप बुक कर सकते हैं। और सेकंड अपॉर्चुनिटी जो है तो आपको अगर इतना समझ में नहीं आता है तो आपके लिए ट्रेड अपॉर्चुनिटी पेशेंटली वेट करना है जो मैंने लेवल्स दिए थे। मैंने ट्रेड अपॉर्चुनिटी को कैसे आइडेंटिफाई किया और मैंने पेशेंटली इस लेवल पे प्राइस आने का वेट किया और निफ्टी में इस लेवल पे एक बजे अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो है तो ये जैसी ये जो लाइन दिख रही है आपको, ऐसे लाइन निफ्टी में मैंने पहले ही आपको बताया, तो ऐसी एक लाइन थी, तो उसके बेस में मैंने यहाँ पे लॉन्ग एंट्री कर ली थी विदाउट यानी मतलब कोई भी वेट नहीं किया और लॉन्ग एंट्री ले ली, जिसमें से मैंने यहाँ पे वन is to के हिसाब से मैंने प्रॉफिट कमाया, जिसका आप लाइव रिकॉर्डिंग यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं। ये ये मैंने बैंक निफ्टी में ट्रेड किया था। तो इसको अपने ध्यान में रखना है। Trading वगैरह जो है तो ये बहुत अच्छा एक आपको करियर बन सकता है। यहाँ पे पैसे की कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पे किसी को मांगना नहीं पड़ता है, आपको नौकरी की तरह यहाँ पे हमालगिरी नहीं करनी पड़ती है। ये ध्यान में रखना है आप अगर इसको सीरियसली लेते हैं और सीखते हैं तो। And that's it guys in this video. आपको मैं बताना चाहता हूँ कि हर बार मैं जो हूँ, या तो हर बार इन द सेंस आप ये मत कहना कि मैं कभी लॉस नहीं करता हूँ। लॉस जो है तो हर किसी का कितना भी बड़ा क्यों ना वो ट्रेडर हो, हर किसी का लॉस होता ही है। लेकिन उसके कुछ रूल्स है कि आपको लॉस कितना करना है, प्रॉफिट कितना लेना है। लॉस नहीं होगा ये आप इसको अवॉइड नहीं कर सकते हो, लॉस को आप सिर्फ इसको कंट्रोल कर सकते हैं, ये आपने ध्यान में रखना है, रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना है। और उसके बाद में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरा जो सीक्रेट है कि क्यों मैं हर बार जो है तो मैं आ, क्यों प्रॉफिट में जाता हूँ, तो उसका मैं आपको सीक्रेट बता रहा हूँ, वो है Trading साइकोलॉजी। अगर आप भी मेरी तरह ही technical analysis, chart reading, pivot point, CPR, price action, risk management, lot sizing, trading psychology ये सब सीखना चाहते हैं, जिसमें मैं आपको बिगिनर से लेके एडवांस तक, ए से लेके जेड तक मैं आपको एक्सपर्ट करता हूँ। कल के वीडियो में मैंने जिन लोगों ने मेरा कोर्स ज्वाइन किया था उनके मैंने फीडबैक आपको लाइव वहाँ पे दिखाए थे।
उसको भी आप अगर आप देखना चाहते हैं तो उसको भी देख सकते हैं। और आप अगर प्रॉफिट कमाना चाहते हैं बिना लॉस किए तो आप मेरे कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें मैं आपको ये सब चीज़ें मैं आपको सिखाता हूँ। आप अगर इंटरेस्टेड है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, उसके ऊपर क्लिक करके आप मुझे व्हाट्सएप या तो ईमेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं। So thanks for watching, see you in the next video.